जै श्री कृष्णा आज द्वादसी पर आई ये सुनते हैं मा तुलसी की यह कथा तुलसी से जुड़ी एक कथा बहुत प्रचलित है स्रीमद देवी भागवत पुरार में इनके अवतरण की दिव्य लीला कथा भी बनाई गई है एक बार सिव ने अपने तेज को समुन्द्र में फेक दिया था उससे एक महातेजस्वी बालक ने जन्म लिया यह बालक आगे चलकर जालंधर के नाम से पराक्रमी दैत्य राजा बना इसकी राजधानी का नाम जालंधर नगरी था दैत्य राज कालनेमी की कन्या ब्रिंदा का विबा जालंधर से हुआ जालंधर महाराचस्था अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लच्मी को पाने की कामना से युध किया परंतु समुंद्र से ही उत्पन होने के कारण माता लच्मी ने उसे अपने भाई के रूप में श्विकार किया वहां से पराजित होकर वह देवी पार्वती को पाने की लालसा से कैलास परवत पर गया भग्मान देवाधि देव सीव का ही रूप धर कर माता पार्वती के समीप गया परन्तु मान ने अपने योगबल से उसे तुरंद पहचान लिया तथा वहां से अंतरध्यान हो गई देवी पार्वती ने क्रुध होकर सारा ब्रितान भगवान विश्णू को सुनाया जालंधर की पत्नी ब्रिंदा अतियंट पती ब्रता इस्त्री थी उसी के पती ब्रत्धर्म की सक्ती से जालंधर न तो मारा जाता था और न ही पराजित होता था इसी लिए जालंधर का नास करने के लिए ब्रिंदा के पती ब्रत्धर्म को भंग करना बहुत जरूरी था इसी कारण भगवान विश्णू रिशी का विश्धारर कर बन में जा पहुँचे जहां ब्रिंदा अकेली भ्रमर कर रही थी भगवान के साथ दो माया भी राचस भी थे जिन्हें देखकर ब्रिंदा भैभीत हो गई रिशी ने ब्रिंदा के सामने पल में दोनों को भस्म कर दिया उनकी सक्ती देखकर ब्रिंदा ने कैलास परवत पर महा देव के साथ युध कर रहे अपने पती जालंधर के बारे में पूछा रिशी ने अपने माया जाल से दो बानर प्रकट किये एक बानर के हाथ में जालंधर का सिर्था तथा दूसरे के हाथ में धड़ अपने पती की यह दसा देखकर ब्रिंदा मूर्चित होकर गिर पड़ी होस में आने पर उन्होंने रिशी रुपी भगवान से बिंती की की वह उसके पती को जीवीद करें भगवान ने अपनी माया से पुनह जालंधर का सिर्थ धर से जोड दिया परन्तु श्वयम भी वह उसी सरीर में प्रवेश कर गए ब्रिंदा को इस छल का जरा आभाश न हुआ जालंधर बने भगवान के साथ ब्रिंदा पती ब्रता का बिवहार करने लगी जिससे उसका सतित्व भंग हो गया ऐसा होते ही ब्रिंदा का पती जालंधर युध में हार गया इस सारी लेला का जब ब्रिंदा को पता चला तो उसने कृध होकर भगवान विश्रू को सिला होने का स्राप दे दिया तथा स्वयम सती हो गई जहां ब्रिंदा भस्म होई थी वहां तुलसी का पउधा उगा भगवान विश्रू ने ब्रिंदा से कहा हे ब्रिंदा तुम अपने सतित्व के कारण मुझे लच्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी जो मनुष्य भी मेरे साली ग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा उसे इस लोग और परलोग में बिपुलियस प्राप्त होगा जिस घर में तुलसी होती हैं वहां यम के दूत भी असमय नहीं जा सकते गंगा वर नर्मदा के जल में असनार तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है चाहे मनुष्य कितना भी पापी क्यों नहो मृत्यू के समय जिसके प्राड मंजरी रही तुलसी और गंगा जल मुख में रख कर निकल जाते हैं वह पापों से मुप्त होकर बैंकूंठ धाम को प्राप्त होता है जो मनुष्य तुलसी और आवलों की छाया में अपने पित्रों का स्राध करता है उसके पितर मोच को प्राप्त हो जाते हैं उसी दैत्य जालंधर की यह भूमी जालंधर नाम से विख्यात है सती ब्रिंदा का मंदी मुहला को किसंचन में इस्थित है कहते हैं इस अस्थान पर एक प्राचीन गुफा थी जो सीधी हरी द्वार तक जाती थी सचे मन से 40 दिन तक सती ब्रिंदा देवी के मंदीर में पूजा करने से सभी मनुरत पूर होते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और हमारे चैनल भक्ती गाथा को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन औल पर सेट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद